अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। अभी जस्ट मैं अपने सारी चीज़ों से फारिग हुई हूँ, जैसे कि इंस्टाग्राम के चैनल पे सारी चीज़ें मेरी मॉर्निंग वाली जो प्रोसेस रहती है सारे लोगों को पता है। तो इंशाल्लाह उठती तो मैं अर्ली मॉर्निंग हूँ, नमाज का सारा चीज़ें वो तो कभी नहीं शेयर कर सकती हूँ, ना कभी करूँगी। और उसके बाद इंस्टाग्राम पे मेरा एवरीडे की तिलावत वाली वीडियोज़ होती, उससे अभी फारिग हुई हूँ। और आज मेरा दिल है कुछ स्पेशल खाने का, और मैं बाहर का खाना ज़्यादा पसंद नहीं करती हूँ। हालांकि बाहर तो बहुत अच्छी चीज़ें मिलती है, ऐसा नहीं कि नहीं मतलब अच्छी बनती है, बट अच्छी बनती है मैं अपने हाथ का, और अपने हाथ के मतलब इसलिए क्योंकि मुझे कितनी स्पाइसेस खाने हैं और कितने टेस्ट चाहिए, इसीलिए मैं अपने हाथ का ज़्यादा पसंद करती हूँ। तो चलिए आज मैं कुछ स्पेशल बनाने वाली हूँ मेरे लिए और मेरे बिल्डर बेटे को इंसिस्ट करने वाली हूँ, क्योंकि वो फिर से उसने डाइट एकदम परफेक्ट लेना चालू कर दिया। मैं उसको आज मैं कैसे पता पता खा लेना प्लीज़ खा लेना, ऐसे <laughs> इमोशनल ब्लैकमेल करती हूँ तो खा ही लेता है थोड़ा सा वो। तो इंशाल्लाह मैं जा रही हूँ, जो मुझे कुछ स्पेशल खाने का दिल होता है तो मैं उसी वक्त वो ताज़ी चीज़ें ला के बनाना पसंद करती हूँ, या तो फ़िश हो, मटन हो या फिर चिकन हो, ऐसे तो स्टॉक में रहता ही है बट लेकिन आज मुझे जो खाना है उसके पीसेस मुझे छोटे चाहिए और थोड़े से अलग अलग डिफरेंट के दो तीन टाइप चाहिए। तो मैं जा रही हूँ बाज़ार। तो इंशाल्लाह मैंने बोला कि चलिए थोड़ा सा बाज़ार जाते जाते भी आपको बता दूँ। और इतनी गर्मी लग रही है बाहर, आने के बाद तो मैं पहले फ्रेशअप होंगी, उसके बाद कुकिंग करूँगी। भैया बहुत गर्मी लग रही है बाहर। तो चलिए मैं जा रही हूँ स्पेशल कुछ लाने के लिए मेरे लिए, और वो जो मैं अपने लिए बनाऊँगी वो आपके साथ ज़रूर शेयर करने वाली हूँ इंशाल्लाह। बाप रे इतनी गर्मी है बाहर, इतनी गर्मी है। जस्ट अभी बाज़ार से और थोड़ा मेरा ऑफिस का मतलब मेरी जगह का एक फ़ोन आया था, तो वहाँ पे एक क्लाइंट आए थे, तो उनको जगह दिखाकर इतना सब कर कर आई, इतनी थक गई हूँ और इतना बाज़ार लेकर आए, एकदम मतलब घर में जाने की भी हिम्मत नहीं हो रही थी। तो मैं तो यहाँ बैठ गई, मेरे इधर से हवा बहुत अच्छी आती है। अब यहाँ से सीधा जाऊँगी, फ्रेशअप होंगी और फिर सीधा फिर घुसना है किचन के अंदर, क्योंकि आज मुझे मेरे पसंद का खाना खाना है। तो चलिए फिर मिलते हैं किचन में। चलिए आ जाइए, आपको आज मैं बताती हूँ मेरे लिए क्या स्पेशल बना रही हूँ। और सारी तैयारी आने के बाद मैंने खुद की हूँ, और उसके बाद मैं सब प्रेजेंटिंग भी की हूँ, उसके बाद अपने आप को भी नहा धो के फ्रेश करी हूँ, क्योंकि काम का कोई भरोसा नहीं होता ना, कभी भी कॉल आए कभी भी आपको भागना रहता है। और मेरा तो कोई फिक्स जॉब नहीं है, मेरा बिजनेस है। मुझे जब मेरे क्लाइंट का फ़ोन आता है तो मुझे भागना ही पड़ता है, क्योंकि मेरी जगह ऐसी पड़ी है लॉकडाउन के टाइम से। तो कोशिश कर रही हूँ कि जल्द से जल्द मेरे फ्लैट है, जो भी मेरे शॉप है, सेल हो जाए। तो जब भी कॉल आता है तो मुझे भागना रहता है, तो मैं इसीलिए हमेशा प्रिपेयर रहती हूँ कि मुझे कॉल आए मैं भागूँ जल्दी से। और चलिए आज मैं मस्त है आपको बनाने बताने वाली हूँ। हालांकि हम दोनों हैं, आज मेरा अली नहीं है, लेकिन फिर भी आज इतना सारी तैयारी करी हूँ मैं स्पेशली खाने के लिए। और बर्तन भी थोड़े अलग अलग टाइप में खाना बना रही हूँ, क्योंकि मैं आज थोड़ी मस्ती मस्ती करते करते कर रही हूँ। अली नहीं रहता तो हमारा घर बहुत खाली खाली रहता है ना अम्मी, तो चलिए आ जाइए, मैं क्या क्या बनाने वाली हूँ आपको बताती हूँ, आ जाइए। ये है Kombdi Waade का आटा। ये जब भी आपको बनाना रहे तो आप मार्केट में जाकर बोलोगे ना कि Kombdi Waade का डो चाहिए तो वो लोग आपको पैकेट देते हैं, ये मार्केट में ही मिलता है। तो ये है Kombdi Waade का वड़ा जो मैं बनाने वाली हूँ रस, रस्से के साथ, चिकन रस्से के साथ। और ये मैंने सलाद काट ली थी because मैं अकेली तैयारी कर रही हूँ सारी चीज़ों की, तो इसीलिए सारे यहाँ पे करके रेडी कर दी थी। और देखिए ये चिकन है जो मुझे फ्राई इसके साथ में बनाकर, मतलब ग्रेवी अलग बनानी है और ये फ्राई, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट रहेगा। अभी मैं आपको बता रही हूँ, सिर्फ चिकन है और ये जिंजर गार्लिक का पेस्ट है। और ये भी आपको मार्केट में अवेलेबल है, जो चाइनीज़ पकौड़े का जो आटा रहता है, चाइनीज़ पकौड़ा आप इसमें बनाते हैं, जो मतलब चाइनीज़ पकौड़ा लोग बनाते हैं, ये वो वाला आटा है, ये भी मार्केट में अवेलेबल है। तो आप ये वहाँ से बोलोगे तो ये भी आपको मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें से इसको होगा मैरिनेट, और उसके बाद इसका मैं तड़का देने वाली हूँ। और ये ब्लैक एंड वाइट सीट है, तिल, और इसी के साथ बहुत सारा लगेगा कड़ी पत्ता। तो ये हमारे हो गए चिकन फ्राई करने के, जो सौटे करने वाली चिकन है, ये उसका सारा सामान। अब आ जाइए आगे, जैसे कि चलिए मैं आपको थोड़ा सा यहाँ करके बताती हूँ, क्योंकि मेरा किचन बहुत छोटा है, सामान बहुत सारा है आज तो। तो ये वाला जो सामान आपको दिख रहा है, आपको यहाँ जैसे दिख ही रहा होगा कि बहुत सारा नारियल, तो ये एक अक्खा नारियल है, तो इसको मैंने कट करके लिया। अब इसको मैं पीसूंगी और इसका दूध निकालूंगी, और उसी के साथ हमको लगने वाली है दही, और उसके साथ मैंने पहले से भिगा कर रखी है कोकम, और ये काला वाला नमक जो मार्केट में अवेलेबल रहता है। और यहाँ पे जो मैंने कट की हूँ ये है मिंट और हरा धनिया, मतलब पुदीना और हरा धनिया को मैंने चॉप करके ली हूँ। और इसको किस तरीके से बनाना है वो मैं आपको बाद में बताती हूँ। और इसको ये जो ये नारियल है इसका हमको जूस निकालना है, तो वो मैं आपको पहले यही बताऊंगी, उसके बाद चलिए आ जाइए दूसरी बारी। ये रहा हमारा चिकन रसा, जो मैं थोड़ा सा समथिंग महाराष्ट्रियन स्टाइल में, बट थोड़ा सा अपना स्टाइल डालकर बनाने वाली हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने चिकन क्लीन की हूँ, और इसके साथ में धनिया नहीं, ये पुदीना है जो मैं इसी के साथ चिकन जब डालूंगी उसके साथ ये छोड़ने वाली हूँ। और ये हमको पेस्ट बनाने हैं। यहाँ टमाटो है और ये प्याज और थोड़ा सा मैंने गीला नारियल ली हूँ। तो इन तीनों को हमको मिला के एक अच्छा सा पेस्ट बनाना है। और बघार के लिए हमको लगेंगे कड़ी पत्ते, चॉप की हुई प्याज, और मैंने तो ली हूँ दो ग्रीन चिली, आप चाहो तो दस भी ले सकते हो। <laughs> और यहाँ पे फिर से ड्राई मसाले हमारे, ये turmeric powder, red chilli powder, घर का बना हुआ गरम मसाला, और ये आपको थोड़ा डिफरेंट लग रहा होगा, ये है महाराष्ट्रियन मसाला, जैसे कि कोई बोलता है घाटी मसाला, कोई बोलता है मालवणी मसाला, तो ये वो वाला मसाला है। तो जैसे महाराष्ट्रियन टेस्ट लाने के लिए आपको थोड़ा सा ये ऐड करना पड़ेगा, और ये भी इजीली बाज़ार में अवेलेबल रहता है। और इसी के साथ बहुत सारा चॉप किया हुआ धनिया, जिंजर गार्लिक का पेस्ट और सूखे मसाले में सिर्फ ब्लैक पेपर और ज़ीरा, इसको सारे को हमको पेस्ट करना है। ये ऑलमोस्ट हमको ये वाला पेस्ट करना है। तो चलिए पहले हम कर लेते हैं पेस्ट। और आज राइस भी मैं कुछ डिफरेंट बनाने वाली हूँ। सिर्फ मिंट का बघार देके तेल में इसको राइस को बनाने वाली हूँ। जैसे बघारे हुए राइस होते हैं तो बहुत से लोग हम लोग ब्लैक पेपर गरम मसाले का तड़का देते हैं या प्याज का तड़का देते हैं, पर आज मैं सिर्फ मिंट का तड़का देने वाली हूँ। तो चलिए पहले हम पेस्ट रेडी कर लेते हैं। चलिए आप पहले थोड़ा सा इसमें पानी ले लीजिए और उसके बाद जो नारियल है हमारा उसको हम पहले घुमा लेंगे। उसके बाद देखेंगे कि हमको कितनी पानी की ज़रूरत है। पहले नीचे आप पानी लीजिए इसके अंदर। और ये हमारे जा रहे हैं नारियल का जूस निकालने के लिए। आप इसी के साथ कोकम को भी पीस लीजिए नारियल के साथ। चलिए आप इसको जो छन्नी में आप जूस निकालने वाले हो वहाँ पे इसको ले लीजिए और चम्मच की मदद से नहीं, आपको हाथ की मदद से ही सारी चीज़ें करनी रहेगी। ये देखिए आप ऐसे इसको चूर लीजिए तो जो इसके अंदर का जूस है बहुत इजीली आपको निकल जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो नीचे इसका जूस निकलना चालू हो गया है। ये देखिए जैसे कि मैंने हाथ से पूरे इसको निचोड़ के अच्छे से लास्ट इसका पतला पानी साफ निकलने तक ले लिए, तो एक नारियल में इतना सारा जूस निकला है मुझे। अब हमको इसी के अंदर डालना है दही। तो दही फेंटने के लिए आप दही ले लीजिए इसके साथ साथ। और आपको बता दूं कि ये गर्मियों में बहुत फ़ायदा करता है हमको, तो गर्मी में स्पेशली कोकम का जो भी रस रहता है आप पिया कीजिए। ये मिंट और हरा धनिया आप इसके अंदर डाल लीजिए पूरा। और इसी के साथ साथ जो हमने काला वाला नमक है ये ले लीजिए आप इसके अंदर। ये आप स्वाद अनुसार टेस्ट कर करके डालिए। और जो हमने दही पीसी है इसको मिक्स कर लीजिए। इसको बहुत पतला बनाना है हमको और हमेशा फ्रिज में इसको बना के रखिए गर्मियों के टाइम पे। तो क्या है, आप कहीं से बाहर से आते हो और जैसे बहुत मसाले खाते हैं तो ज़्यादा करके गर्मियों के टाइम हमको एसिडिटी का प्रॉब्लम होते रहता है, तो ये बहुत काम करता है। आपको एसिडिटी भी होने नहीं देगा और आपके बॉडी में कुछ ऐसे रेडिश जैसे बन जाते हैं गर्मियों के टाइम पे मोस्टली, तो ये सारी चीज़ों में हेल्प करता है कोकम। कोकम बहुत काम की चीज़ है। चलिए हो गई हमारी Solkadhi जो हमको गर्मियों में हमेशा पीते रहना चाहिए। अब मैं इसको रखने जा रही हूँ फ्रिज के अंदर और फिर करते हैं दूसरा काम।
मस्त ठंडी ठंडी पिएगा ना।
तो थोड़ी फिर मैं सैलेड भी रख देती हूँ। चलिए अब हम करते हैं चिकन मैरिनेट को स्टार्ट। और ये सबसे पहला मैंने इसमें डाली है सॉल्ट और उसी के साथ जिंजर गार्लिक का पेस्ट, और जो मैंने आपको बताई थी चाइनीज़ पकोड़े की जो मसाला रहता है या पाउडर ये, और ऑप्शन है दही का, आप चाहो तो ले सकते हो, आप चाहो तो नहीं ले सकते हो, बट मैं नहीं लेने वाली हूँ दही। और एक ऑप्शन और भी है कि आप इसमें रेड चिली पाउडर भी थोड़ा ऐड करना चाहो तो कर सकते हो, जिसको स्पाइसी पसंद है तो आप ज़्यादा रेड चिली पाउडर इसमें ऐड कर सकते हो, पर मैं नहीं करने वाली हूँ, मुझे स्पाइसी नहीं पसंद है, ओनली टेस्ट पसंद है मुझे। चलिए अब हम इसको पेस्ट करना है गीला नारियल और प्याज और थोड़ा सा इसी के साथ साथ टमाटो भी ले लीजिए, जितनी जगह अवेलेबल हो, क्योंकि सारा ही हमको पेस्ट करना है ये। चलिए माशाल्लाह अच्छा पेस्ट हमारा तैयार हो गया है। चलिए अब बनाने की प्रोसेस है तो वो शुरू करते हैं हम। चलिए राइस का बिस्मिल्लाह, जितना राइस होगा उसका डबल आप पानी ले लीजिए। और तड़के में सिर्फ मैंने मिंट डाला है और सॉल्ट डाल के आप फिर जैसे ही पानी में उबाल आने लगे राइस छोड़ दीजिए इसके अंदर। चलिए आप इसमें अब राइस छोड़ लीजिए और उसके बाद में आपको इसको जब उबाल आवे तो आपको इसको सीलो पे या फिर आप फास्ट पे भी ध्यान रख सकते हो, तो आप बना सकते हो राइस। इसमें आप डाल लीजिए थोड़ा सा धनिया राइस में। और चलिए मेरे पास जो हम जैसे घर में कभी चिकन फ्राई करते और ये सब करते तो उसका ऑयल हमेशा हमारे पास अवेलेबल रहता है, और जब हम ग्रेवी बनाने लगते हैं तो उसी को ज़्यादा करके यूज़ करते हैं, पर वो होता है कि हम उसको क्लीन करके रख लेते। तो ये जो मेरे पास ऑयल है ये चिकन फ्राई किया हुआ ऑयल है। तो चलिए अब मैं इसको प्याज जो है हमारी वो इसके अंदर जो चॉप की हुई प्याज है पहले बघार में आप ये ले लीजिए। इसी के साथ आप कड़ी पत्ते भी ले लीजिए और अच्छे से इसको भूनिए ब्राउन होने तक। और तब तक चलिए हम हमारी राइस की तरफ नज़र मार लेते हैं। माशाल्लाह देखिए कितना खूबसूरत और एकदम वाइट और उसके अंदर ग्रीन ग्रीन आपको हरा धनिया और मिंट के जो चीज़ है वो दिख रही होगी। और ये जब दम होने लगेगा तो बहुत खूबसूरत भी दिखेगा और खाने में बहुत टेस्ट भी देगा हमको। ये डार्क मरून जब हो आपके प्याज हो जाए तो आप इसी के साथ हरा धनिया डाल लीजिए। और उसी के साथ साथ हमको करना है जिंजर गार्लिक का पेस्ट। ये हमारा जिंजर गार्लिक का पेस्ट भी इसमें आ गया। अब आज को आज को आप करिए फास्ट और अच्छे से इसको भूनिए आप।
चलिए आप इसमें ले लीजिए थोड़ा सा सॉल्ट, और इसी के साथ साथ जो हमने टमाटो, ऑनियन, नारियल और जो हमारे सूखे मसाले थे इसको सारे को मैंने मिला के एक अच्छा सा पेस्ट बनाई हूँ। तो आप अभी थोड़ा थोड़ा करके इसके अंदर डाल के भूनते जाइए। माशाल्लाह माशाल्लाह, ये देखिए ये आपका इस तरीके से भूनते रहना चाहिए। अभी तक तो हुआ नहीं है ये। अब हम इसके अंदर छोड़ेंगे चिकन और जो मिंट है ना हमारे, उसको साथ ही में छोड़ेंगे। चलिए अच्छे से आप इसको सारे को मसाले में भूनिए ताकि चिकन का जब पानी छोड़ता रहे तो ये मसाले इसके अंदर अच्छे से मिक्स होते रहे। और ये रहे डेंट डेंट वाले, मैंने इसके डेंट निकाली नहीं हूँ और इसको कट भी नहीं करी हूँ because मैं तीखा नहीं खाती हूँ, तो मैं ऐसे डालने वाली हूँ इसके अंदर हमारी ग्रीन चिली। चलिए एक बार हम राइस चेक कर लेते हैं। माशाल्लाह हमारी हो गई है राइस रेडी। अब हम करेंगे इसके अंदर चिकन फ्राई का, जो हमारा चिकन फ्राई और सौटे करने वाली हूँ मैं उसको मस्त तिल के साथ और कड़ी पत्तों के साथ, तो उसका, क्योंकि मुझे बहुत भूख लगी है, मेरे पसंद का खाना बन रहा है, मुझे लग रही है ज़्यादा ज़्यादा भूख। ये देखिए अभी तो मैंने सिर्फ एक ही बार इसको ढक्कन निकाली हूँ। अब जो हमने मसाले पीसे हुआ पानी है और जितना ग्रेवी आपको चाहिए रहेगा, अब आप इसको अंदर पानी की मात्रा ऐड कर सकते हो जितनी आपको ग्रेवी चाहिए। पर अगर मेरा सुनोगे तो ज़्यादा पतला नहीं चाहिए हमको, हमको मीडियम चाहिए जो राइस के साथ भी हो और हमारी Kombdi Waade जो मतलब पूरी, एक्चुअली आप देखोगे तो पूरी लगेगा बट उसका नाम होता है कोम, Kombdi Waade. चलिए अब इसको हमको अच्छे से ढक्कन लगा के पकने देना है। चलिए यहाँ पे इसको हम छोड़ देते बनने के लिए और यहाँ हम शुरू कर रहे हैं हमारे चिकन फ्राई करने का प्रोसेस। ये देखिए हमारे चिकन फ्राई हो गए, पर मैं इसको निकालने वाली नहीं हूँ क्योंकि मैं इसे निकाल के डायरेक्टली कुछ और करने वाली हूँ। तो चलिए हम रख लेते हैं यहाँ पे पैन और चलिए फिर मैं चिकन को सॉटे करने वाली हूँ कोई चीज़ों के साथ, तो आपको वो भी दिखा देती हूँ। चलिए यहाँ पे जो हमने चिकन फ्राई की है उसी की तेल से ही आपको ये बनाने हैं। और बहुत सारा मैंने क्या बोला था आपको कि बहुत सारा कड़ी पत्ता मैं डालने वाली हूँ, तो आगे हमारे कड़ी पत्ते की बारी और इसी के साथ साथ कुछ और भी डालने वाली हूँ। ये हमारे कड़ी पत्ते और जो हमारी तिल है ये तिल, चिकन डाल दीजिए आप इसके अंदर।
बस इसको आप ऐसे सौटे कर लीजिए इसके साथ, और माशाल्लाह हमारा ये चिकन लाजवाब चिकन रेडी हो गया खाने के लिए। चलिए ये Kombdi Waada में मैंने सॉल्ट डाली हूँ और इसके अंदर थोड़े से आप ये तिल डाल लीजिए और इसी के साथ साथ आप इसमें डालिए पानी। बस जैसा आपको आटा मला आटा मलते हैं हम पूरी के लिए, उसी तरीके से हमको ये मलना है। ये हमारा Kombdi Rassa जो है, मतलब चिकन का सालन कोई बोलेंगे, बट एक्चुअली महाराष्ट्र में इस तरीके का जो बनाते हैं इसको Kombdi Rassa ही बोलते हैं। तो चलिए मेरा चिकन रसा हो गया, मैं बंद कर रही हूँ गैस। अब मैं बनाने जा रही हूँ, क्या बनाने जा रही हूँ अभी अभी हाँ, कोई इसमें पानी लगाते हैं, कोई तेल लगाते हैं, तो आपका जो दिल चाहे वो लगा लीजिए और हाथ के मदद से ही आप इसको बनाना है इस तरीके से।
Kombdi Waada.
और ये आप इसमें होल कर लीजिए और इसी तरीके से आपको डायरेक्ट तेल में छोड़ना है। चलिए आ जाइए खाना खाने के लिए। और सबसे पहले मैं बना निकाल रही हूँ Solkadhi, क्योंकि बहुत ठंडक देती है पेट में ये, तो सबसे पहले आप यही पीजिए।
थकावट देखो मम्मी के मुंह पे, तो थक गए ले बेचारे।
बहुत मस्त है, बहुत मस्त है। और ऐसे ही बनाना तड़के वाला चिकन फ्राई। ऐसे चिकन फ्राई तो सभी बनाते हैं, पर आप एक बार ये वाला देखकर ज़रूर कोशिश करना कि तिल के और करी पत्ते के साथ में तड़का देके इसको सौटे करना और फिर मैसेज के ज़रिए बता ही देना टेस्ट आया कि नहीं आया आपको। और चलिए अब मैं निकाल रही हूँ हमारी चिकन रसा, चिकन रसा। और जब भी आप चिकन रसा बनाओगे ना, स्पेशली मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगी, पी जो चिकन के पीस होते हैं ना वो थोड़े से स्मॉल टाइप के लीजिए। जैसे अभी हमारे घर में, मुस्लिम लोगों के घर में मोस्टली हम लोग बहुत बड़े बड़े चिकन के पीस, मटन के पीस खाते हैं, बट ये जो चिकन रसा होता है इसके अंदर स्मॉल पीस ही, और मोस्टली जो ये बनाते हैं ये महाराष्ट्रियन लोग होते हैं, तो वो लोग इतने छोटे छोटे पीस करते हो, खाने में बहुत मज़ा आता है। एक ही बाइट में आप एक पीस खा सकते हो। और ये इसके साथ साथ ये हमारी Kombdi Waada, मेरा बेटा तो ऐसे ही खाते खाते हर चीज़ चक्का है इसने, और मुझे वहाँ से आवाज़ दे रहा, मम्मी बहुत मस्त बना है, बहुत मस्त बना। और इसके साथ में तो राइस में लास्ट में खाने वाली हूँ, तो फिलहाल तो आप देख लीजिए सारे मेरे दस्तरखान में जो मैं बनाई रखी हूँ और जो बनाई वो सारा प्रोसेस आपके सामने शेयर भी करी हूँ। तो इंशाल्लाह बनाइए ज़रूर और खिलाइए, और थोड़ा सा डिफरेंट रहेगा because अगर गुजरात रहते हैं, साउथ में रहते हैं, तो महाराष्ट्र स्टाइल का खाना खाइए। और कभी ना कभी वहाँ का भी गुजराती मीठा खाना भी बनाने वाली हूँ बहुत जल्दी। तो इंशाल्लाह रमज़ान के पहले बहुत सारे रेसिपी शेयर करने ही वाली हूँ आपके साथ। तो फिर चलिए, फिर अभी तो खा लूँ, बहुत भूख लगी, कुछ बोलने भी नहीं जम रहा मुझे। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और जल्दी से आके मेरे साथ खाना खाइए। अल्लाह हाफिज़।